बारिश के कारण मैंने अपने घर का निर्मान कारे रोक दिया है बुन्याद में लगे रीबार का कुछ हिस्सा वातावरण के संपर्क में है मैं दो महिने बाद दुबारा निर्मान का काम शुरू करूँगा पर क्या बारिश की वज़े से रिबार के खुले हिस्से में जंग लग जाएगा? क्या ये हानिकारक है? इस सम्मद में सही सलाच चाहिए बारिश के समय अगर रिबार को एक-दो महिने तक खुले में रखा जाए तो जंग लगना प्राकृतिक है ये हानिकारक भी है जंग लगने से बचाने के लिए रिबार पर सिमेंट और पानी का गोल लगाए ताकि ये वातावरन के सीधे संपर्क में नहीं आए आपकी अधिक जानकारी के लिए ये बता दूं कि हलका जंग लगना हानिकारक नहीं है और उसे एक हार्ड ब्रश या सेंड पेपर के इस्तिमाल से हटाया जा सकता है बड़े-बड़े निर्मान स्थलों पर रिबार की उपर लाली पन लाने के लिए पानी छड़का जाता है जिससे रिबार की बॉंडिंग कॉंक्रीट के साथ मजबूत होती है इनकी समस्या का समाधान तो इन्हें मिल गया क्या आप भी अपने सपनों का घर बनाने जा रहे हैं क्या आप विश्वस्निय जानकारों से मुफ्त परामश्च चाहते हैं टाटा टिसकॉन के एक्सपर्ट से सलह लें इस लिंक पर क्लिक करें आस्क एक्सपर्ट्स ग्रह निर्मार से संबंदित सभी प्रश्णों के लिए